भारत स्वाभिमान न्यास एवं पतंजलि योग परिवार के द्वारा विगत 25 दिनों से चलाए जा रहे योग शिविर का समापन रविवार को हो गया, जहां योग के खिलाड़ी एवं प्रशिक्षकों को सम्मानित किया गया। योग को बढ़ावा देने के लिए इसका आयोजन किया गया। यहां बड़ी संख्या में स्कूली छात्र जो लगातार योग का प्रशिक्षण लेते आ रहे हैं, वे यहां शामिल हुए और प्रशिक्षकों के द्वारा इन्हें योगासन का अभ्यास करवाया गया। वहीं समापन में मौके पर खिलाड़ियों को सर्टिफिकेट देकर एवं प्रशिक्षकों को अंगवस्त्र देकर सम्मानित किया गया। आयोजकों के अनुसार योग शरीर को निरोग बनाए रखता है और राष्ट्रीय स्तर पर इसे खेल का दर्जा दिया गया है, जिस कारण युवाओं का रुझान योग की तरफ बढ़ रहा है।
गांधी घाट के पुरानी योग कक्षाएं यहाँ चला करती थी। इसी योग कक्षा में 25 दिवसीय योग शिविर का आयोजन स्वामी जी के निर्देशानुसार सह योग शिक्षक का लगाया गया। इसमें से लगभग 40 प्रतिभागी भाग लिए और उन्हें चालीसों को आज समापन के दिन सर्टिफिकेट देकर करके उन्हें प्रदान किया गया कि आप हर क्षेत्र में जा कर के जो जिस क्षेत्र में है वहाँ जा कर करके अपनी योग कक्षा का निःशुल्क लगाएंगे और सेवा करेंगे।
जमशेदपुर से News Wing के लिए गंगाधर पांडे की रिपोर्ट।